Welcome to all of you of the special class. चाहे आप सी जी एल की प्रिपरेशन कर रहे हो, सी पी ओ की, सी एच एस एल की या एम टी एस एग्जाम की, ये है टाइम स्पीड and distance का पार्ट सिक्स। इससे पहले मैंने पार्ट वन से लेकर के पार्ट फाइव तक ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुका हूँ और टोटल फिफ्टी क्वेश्चन कंप्लीट करा चुका हूँ। इस टॉपिक से मैं टोटल दो सौ एक क्वेश्चन कंप्लीट कराने वाला हूँ। इस वीडियो में हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर इक्यावन से साठ तक के वीडियो सोल्यूशन। तो चलिए देर नहीं करते हम स्टार्ट करते हैं सेशन को। देखिए कुछ चीज़ें मैं आपको बताना चाहता हूँ। हमने कल कल मैंने आपको टोटल एट वीडियो प्रोवाइड किया था। टाइम स्पीड and distance का मैंने पार्ट वन से लेकर के पार्ट फाइव तक प्रोवाइड किया था और टोटल मैंने फिफ्टी क्वेश्चन कंप्लीट करा चुका हूँ। इस टॉपिक से टोटल दो सौ एक क्वेश्चन दिए गए हैं जिसकी पी डी एफ ऑलरेडी मैं प्रोवाइड कर चुका हूं, तो आप वहां से मेंशन कर सकते हैं। दूसरा जो एडवांस मैथ में टॉपिक चल रहा है ज्योमेट्री, ज्योमेट्री में मैंने तीन वीडियो प्रोवाइड किया था, पार्ट वन से लेकर के पार्ट थ्री, ठीक है। और टोटल यहाँ पे अभी थर्टी क्वेश्चन कंप्लीट हुए हैं। टोटल I think मेरे को लग रहा है फाइव सिक्सटी या five five fifty plus question मैं इसमें कराने वाला हूँ, ठीक है। देखिए कुछ चीजें आपको मैं इन्फॉर्म करना चाहता हूं। देखिए जो आ, जो लोग दो टाइप्स के मैं बोलूंगा, दो स्टूडेंट्स हैं। एक स्टूडेंट्स जिनको ऐड किया गया है फोल्डर वन डॉट तिहत्तर सौ प्लस वीडियो एंड सेकेंड को सेकेंड तिहत्तर सौ प्लस कंप्लीट प्लेलिस्ट। इसमें जो स्टूडेंट्स हैं वन टू two hundred students यहाँ पे हैं क्योंकि ये फुल हो चुका था। इसके बाद जो स्टूडेंट्स हैं अदर स्टूडेंट्स हैं दो सौ एक के बाद जितने भी अभी तक I think two sixty students हैं, यानी टोटल दो सौ साठ स्टूडेंट्स ज्वाइन किए हैं। तो जो सेकंड वाले हैं उनको दो फोल्डर अलॉट हुआ होगा, दो फोल्डर मिला होगा। थर्ड फोल्डर तिहत्तर सौ प्लस वीडियो जिसपे आपको डेली अपडेट मिलती है और फोर्थ वाला फोल्डर तिहत्तर सौ प्लस कंप्लीट प्लेलिस्ट, ठीक है। इन दोनों तरह के स्टूडेंट्स को दो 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 फोल्डर मिले हैं। जो पहले वाले स्टूडेंट्स हैं उनको देखो, जो वन टू टू हंड्रेड के अंदर आते हैं उनको कोई पता नहीं है, हो सकता है आपको ना पता हो कि आप किसके अंदर हैं। आपको दो फोल्डर दिख रहे होंगे, एक दिख रहा होगा आपको वन डॉट तिहत्तर सौ प्लस वीडियो और सेकेंड टू डॉट इसमें। तो जो इसमें आपको डेली अपडेट मिलती है और इसमें आपको जो टॉपिक्स कंप्लीट हो चुका है उसकी with P D F question with complete playlist मिलता है, ठीक है। उस टॉपिक का पूरा का पूरा वीडियो मिलता है। उसी तरह से जो स्टूडेंट्स दो सौ के बाद ज्वाइन किए हैं, यानी दो सौ कंप्लीट होने के बाद दो सौ स्टूडेंट्स फुल हो चुके थे, उसके बाद जो लोग ज्वाइन किए उनको दो फोल्डर दिख रहा होगा, three dot four dot Telegram channel पे।
थ्री डॉट वाले में आपको डेली अपडेट मिलती है वीडियो की, एंड फोर्थ वाले में आपको फोर डॉट फोल्डर में वही चीज है, P D F question with complete playlist. तो आपको अगर आप वन टू टू हंड्रेड के बीच ज्वाइन ही हैं तो आपको ये दो फोल्डर शो कर रहे होंगे टेलीग्राम चैनल पे। आफ्टर दो सौ स्टूडेंट्स के बाद जो लोग ज्वाइन किए होंगे उनको ये दिख रहे होंगे। दोनों में सेम कंटेंट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोनों में सेम वीडियो अपडेट होती है, तो दोनों को सेम ही है। बस यहाँ पे क्या था कि one to two hundred full हो चुके थे, तो मैंने बाकी जो टू हंड्रेड के बाद ज्वाइन किए थे उनको मैंने अलग फोल्डर क्रिएट करके दिया हूं। तो किसी को परेशान होने की जरूरत नहीं है, आपको सारा की सारी वीडियो अपडेट मिल रही है। चलिए अब देर नहीं करते हुए स्टार्ट करते हैं सेशन को। देखिए सेशन में क्वेश्चन नंबर इक्यावन क्या दिया गया कि a train crosses a platform in thirty second travelling with a speed of sixty kilometre per hour. If the length of train is two hundred metre then the length of platform is. Simple question है, आसानी से किया जा सकता है। देखिए मैंने आपको थोड़ा सा रुक जाइएगा एक मिनट, इसका क्लिप गिर चुका है, वेट कीजिएगा एक मिनट, मैं क्लिप लगा लूं। ठीक है, देखिए मैंने इस टाइप्स के क्वेश्चन अगर आपने वन टू फिफ्टी किए होंगे तो ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है। इस टाइप्स के क्वेश्चन मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं। डिस्टेंस हमें निकालना क्या है, प्लेटफॉर्म, जैसे एक ट्रेन है, चलो एक बार मैं डायग्राम बना देता हूं। ये ट्रेन है जिसकी लेंथ दी गई है दो सौ मीटर का लेंथ है, और दूसरा एक प्लेटफॉर्म है, ठीक है, इसका लेंथ नहीं पता है, मान लेता हूं ये एक्स है। अब कहा जा रहा है कि कोई एक ट्रेन है मूव कर रही है जिसकी स्पीड कितनी है साठ किलोमीटर पर आवर, वो इस प्लेटफॉर्म को कितने देर में क्रॉस कर रही है, टाइम लग रहा है उसके लिए थर्टी सेकेंड का। तो क्वेश्चन सिंपल है, फॉर्मूला अप्लाई करो, distance is equal to speed into time. चलिए distance is equal to speed into time, लेकिन डिस्टेंस क्या होगा, डिस्टेंस में ट्रेन की लेंथ प्लस प्लेटफॉर्म की लेंथ ऐड होगा ना, दोनों ट्रेन की लेंथ और प्लेटफॉर्म की लेंथ। कैसे, देखो ये ट्रेन है, ये प्लेटफॉर्म है, अगर ट्रेन यहां से आ रही है, यहां आ रही है, इस प्लेटफॉर्म को क्रॉस करेगी तो ये जो प्लेटफॉर्म की लेंथ है और ट्रेन की लेंथ दोनों जब क्रॉस करने के बाद ये सिचुएशन होगा, तो दोनों सिचुएशन के साथ क्या हो जाता है, हमेशा ऐड हो जाता है, दोनों का डिस्टेंस ऐड होता है। तो ट्रेन की लेंथ दो सौ प्लस प्लेटफॉर्म की लेंथ हमने x is equal to speed into time. Speed कितना दिया गया ट्रेन की, साठ किलोमीटर पर आवर, साठ इंटू, क्योंकि आंसर हमारा जो है वो देखो लेंथ किसमें मेजर करना है प्लेटफॉर्म के मीटर में, तो किलोमीटर पर आवर को क्या करना पड़ेगा, हमें मीटर पर सेकंड में बदलना पड़ेगा। अगर मीटर पर सेकंड में बदलना है तो हम क्या मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई। टाइम दिया गया थर्टी सेकेंड, सोल्व कर लें, हमारा काम हो जाएगा आसानी से। देखिए छह से मैं काट रहा हूं, छह से दस, तीन से दस, five into ten fifty, fifty into ten five hundred, यानी दो सौ plus x is equal to five hundred. तो x की वैल्यू पाँच सौ माइनस दो सौ, क्योंकि ये दो सौ इधर जाएगा तो निगेटिव हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा तीन सौ। Option number B is the right answer of this question. तो ऐसे क्वेश्चन आसान है। अब देखो हर बार डायग्राम बनाने की नीड नहीं है, देखो हम डायग्राम बनाने की नीड नहीं है। देखो हम क्या करेंगे, सिंपल लिखेंगे distance is equal to speed into time. Distance किसका किसका, ट्रेन का लेंथ, ट्रेन का लेंथ कितना दिया गया दो सौ मीटर, विथ प्लेटफॉर्म का लेंथ निकालना है, लेट सपोज हमने एक्स मान लिया। स्पीड दिया गया है सिक्सटी किलोमीटर पर आवर है, मीटर पर सेकंड बदलने के लिए फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई। टाइम दिया गया कितने सेकंड में, थर्टी सेकंड में, छह से दस, छह से तीन, तीन से दस, five into ten fifty, fifty into ten five hundred, five hundred minus two hundred यानी क्या होगा थ्री हंड्रेड। तो आप आसानी से कर सकते हो एग्जाम में, डायग्राम बनाने की नीड नहीं है, हर टाइम डायग्राम की जरूरत नहीं पड़ेगी। और मैंने ऑलरेडी, अगर आपने देखा होगा वन टू फिफ्टी सेशन तो मैंने ऑलरेडी आपको करा चुका हूं, तो अब डायग्राम की नीड नहीं होनी चाहिए। किस तरह से क्वेश्चन करना है वो आप समझ जाओगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू पे आते हैं। Ram travel बारह सौ kilometre by air which is formed two fifth of the trip, ठीक है। He travel one third of the trip by car and rest by train, then the distance travel by the Ram was. देखो हिंदी में भी लिखा गया है कि राम वायुयान द्वारा बारह सौ किलोमीटर की दूरी तय करता है, जिससे वह यात्रा का टू बाई फाइव भाग कवरअप कर लेता है। वह एक तिहाई भाग द्वारा कार द्वारा तथा शेष भाग रेलगाड़ी द्वारा तय करता है, तो रेलगाड़ी द्वारा तय की गई दूरी ज्ञात करें। बेसिक क्वेश्चन है, भले ही आप इधर उधर करते हैं, इसमें दो मेथड मैंने बताऊंगा, दोनों मेथड से आप इस क्वेश्चन को आसानी से किया जा सकता है। एक मैं रेशियो का यूज कराऊंगा एल सी एम मेथड, और सेकंड एक बेसिक अप्रोच से। देखो बेसिक अप्रोच क्या है, कहा गया राम जो है एयर, एयर यानी कि क्या, एरोप्लेन की बात बोली जा रही है या हेलीकॉप्टर की बात बोली जा रही होगी, उससे कितना कवरअप कर रहा है बारह सौ किलोमीटर, जो कि कितना है ट्रिप का टू बाई फाइव है, यानी two by five of total journey. Trip का मैं टोटल जर्नी बता रहा हूं, टोटल जर्नी तो क्या है बारह सौ किलोमीटर के बराबर है। क्वेश्चन में दिया गया भाई, क्वेश्चन के स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग हमने लिख दिया। तो बताओ मैं क्या बोलूं, टोटल जर्नी निकाल दूं वन वन ऑफ टोटल, या डायरेक्टली मैं लिख सकता हूं टोटल जर्नी। टोटल जर्नी कितना हो जाएगा ट्वेल्व हंड्रेड इंटू ये क्या होगा मल्टीप्लाई हो जाएगा इधर फाइव अपॉन टू। कैसे यार, देखो two by five is equal to बारह सौ, तो एक की वैल्यू क्या हो जाएगी बारह सौ upon two by five, five ऊपर चला जाएगा। वही चीज मैंने डायरेक्टली लिखा हूं, वही चीज मैंने डायरेक्टली लिखा हूं। अब देखो ध्यान से, अब ये क्या हो गया छह सौ, छह सौ इंटू फाइव यानी थ्री थाउजेंड किलोमीटर। यानी हमें यह पता चल गया इस स्टेटमेंट से इस स्टेटमेंट से क्या पूछ पता चल गया कि जो राम ने ट्रेवल किया होगा अलग अलग, एक बार वो एरोप्लेन से जा रहा है यानी बाई एयर हवा में जा रहा है, दूसरी बार जा रहा है वो किससे जा रहा है, कार से जा रहा है, और कुछ जो हिस्सा है उसको किससे मूव कर रहा है, ट्रेन से। तो इससे ये पता चला कि टोटल जर्नी, टोटल डिस्टेंस कितना है, तीन हजार किलोमीटर। तीन हजार में से, अब देखो ध्यान से, तीन हजार में से उसने क्या किया, बारह सौ, उसने बारह सौ क्या कर लिया, यहां से यहां तक बारह सौ उसने एयर के द्वारा गया, यानी हेलीकॉप्टर या जो भी एरोप्लेन लिया होगा, ठीक है। उसके बाद देखो one third of the trip by car, तीन हजार टोटल ट्रिप तीन हजार किलोमीटर की है, उसका वन थर्ड यानी हजार, यानी यहां से मैं बढ़ जाऊं हजार, तो उसने क्या किया होगा, ये वाला पॉइंट है हजार, उसने क्या किया, कार से ट्रेवल किया, और रेस्ट जो बच गया रेस्ट वो किससे कर रहा है, ट्रेन से। यही क्वेश्चन में है ना कि जो रेस्ट बच गया वो किससे कर रहा है, ट्रेन से। तो पूछा गया कि distance in kilometre travel by train, तो ये वाला डिस्टेंस ही पूछा गया है। मैं कलर हाईलाइटर यूज कर लेता हूं, कंट्रोल आई, एक मिनट, हाईलाइटर, ठीक है। तो ये वाला डिस्टेंस निकालना है, ये वाला डिस्टेंस निकालना है। अब बताओ, देखो कंट्रोल पी, ठीक है। अब देखिए टोटल डिस्टेंस थ्री थाउजेंड, यहां से यहां तक का डिस्टेंस कितना होगा, यहां से यहां तक बारह सौ प्लस एक हजार बाईस सौ, तो भाई तीन हजार में से बाईस सौ घटा दूंगा क्योंकि टोटल तीन हजार है। यहां से यहां तक का सिचुएशन बाईस सौ है, यहां से यहां तक का, तो ये क्या बचा, तीन हजार माइनस सौ बाईस बाईस सौ, यानी ऐसे भी बोल सकते थे, लो भाई यहां पे आठ सौ में जोड़ दूं, बाईस सौ आठ सौ कितना होगा, तीन हजार, यानी ये वाला जो है या तो तीन हजार माइनस बाईस सौ कर लो, ये वाला डिस्टेंस जो है वो कितना है आठ सौ, यानी उसने ट्रेन से कितना ट्रेवल किया तो आठ सौ किलोमीटर की डिस्टेंस ट्रेवल किया। Option number B is the right answer. Basic approach था, इससे भी बनाया जा सकता है। अब हम आते हैं रेशियो मेथड। रेशियो मेथड से कैसे अप्लाई करेंगे वो चीज देखिएगा, मैं इरेज कर लूं पूरा प्रॉपर, ठीक है। चलिए अब देखिए रेशियो मेथड कैसे अप्लाई करते हैं। देखिए हमारे पास टू बाई फाइव, उसके बाद वन थर्ड दिया गया, देखो एक फ्रैक्शन टू बाई थ्री और दूसरा फ्रैक्शन वन बाई थ्री। तो मैं ऐसे क्वेश्चन में देखो, ऐसे क्वेश्चन में मैं क्या करता हूं, टोटल डिस्टेंस मानने, टोटल डिस्टेंस मैं कैसे मानता हूं, देखो टोटल डिस्टेंस मान लेता हूं इन दोनों डिनोमिनेटर का एल सी एम। टोटल डिस्टेंस कितना हो गया पंद्रह, पंद्रह का two by three, total distance मैंने पंद्रह माना तो पंद्रह का टू बाई फाइव, फिफ्टीन का टू बाई फाइव कितना हो गया छह, यानी उसने छह यूनिट कवरअप किया होगा किससे, एयर से, यही कहा गया एरोप्लेन वगैरह से। फिफ्टीन का वन थर्ड, फिफ्टीन का वन थर्ड यानी पांच यूनिट, उसने पांच यूनिट किससे कवरअप किया होगा, उसने पांच यूनिट कवरअप किया होगा बाई कार, और रेस्ट बताओ टोटल पंद्रह यूनिट है, पंद्रह छह और पांच ग्यारह, तो बचा कितना चार यूनिट, क्योंकि टोटल पंद्रह यूनिट था, पंद्रह यूनिट में ग्यारह यूनिट खत्म हो गया, तो बचा कितना चार यूनिट। चार यूनिट किससे ट्रेवल किया होगा, ट्रेन से। अब आते हैं मेन पॉइंट पे, उसने कितना किलोमीटर, बारह सौ किलोमीटर किससे ट्रेवल किया, एयर से। तो छह यूनिट की वैल्यू, क्योंकि ये एयर वाला सिचुएशन था, छह यूनिट is equal to क्या हो गया बारह सौ, कितना गुना दो सौ गुना, तो चार यूनिट की वैल्यू, क्योंकि ट्रेन से कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, चार यूनिट की वैल्यू दो सौ से मल्टीप्लाई कर दो, तो क्योंकि इधर दो सौ गुना है तो इधर भी दो सौ गुना करना पड़ेगा, यानी क्या हो जाएगा आठ सौ किलोमीटर। अगर वो पूछ देता कि इसके द्वारा पांच कार के द्वारा कितना ट्रेवल किया, तो पांच इंटू दो सौ यानी वन थाउजेंड, और टोटल तीनों जोड़ोगे तो तीन हजार किलोमीटर के बराबर आना ही चाहिए, क्योंकि टोटल जर्नी क्या होता है तीन सौ किलोमीटर कैसे होगा, बारह सौ का बारह सौ का फाइव अपॉइंट टू करोगे तो क्या होगा तीन हजार। ये हमें मतलब नहीं है। अगर कार से पूछता तो एक थाउजेंड, ट्रेन से पूछ रहा है तो कितना आठ सौ kilometre. Option number B is the right. तो ये रेशियो मेथड जिसको बोल सकते हो या एल सी एम मेथड बोल सकते हो। हम क्या करते हैं ऐसे केस में, फ्रैक्शन को हटाने के लिए इन दोनों डिनोमिनेटर का हम लेते हैं एल सी एम, और कुछ नहीं है। और ऐसे क्वेश्चन कितनी बार कराया जा चुका है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तिरेपन। देखिए क्वेश्चन नंबर तिरेपन क्या दिया गया है, the distance between place A and B is nine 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 kilometre and express train leaves a place at six A M and run fifty five point five kilometre per hour. The train stop on the way one hour twenty minute, it reaches B at. देखो बेसिक क्वेश्चन मैं बोलूंगा इसको, क्योंकि इसमें कोई ज्यादा वो तिगड़म नहीं करना है, सिंपल क्वेश्चन है, कॉन्सेप्चुअल लर्निंग है, अगर कॉन्सेप्चुअल लर्निंग है तो आसानी से बनाया जा सकता है। कहा जा रहा है कि प्लेस ए है, मान लो ये प्लेस ए है और दूसरा प्लेस यहां वाला प्लेस बी है, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है नौ सौ नाइन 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 किलोमीटर, ये क्वेश्चन में दिया गया है। अब आगे क्वेश्चन कहा गया है, अब आगे पे आते हैं, कोई एक एक्सप्रेस ट्रेन है, मान लेते हैं ये एक्सप्रेस ट्रेन है, मैंने एक्सप्रेस ट्रेन बना दिया। ये क्या कर रहा है, प्लेस ए से यहां से इस पॉइंट से कितने ए एम पे खुल रहा है, सिक्स ए एम पे, यहां पे सिक्स ए एम पे खुल रहा है, और इसकी स्पीड, इस ट्रेन की स्पीड कितनी दी गई है, fifty five point five kilometre per hour. और ये जो ट्रेन चल रही होगी ना, ये ट्रेन चल रही है चल रही है, कहीं पे वो स्टॉप कर रही है, कहीं पे वो रुक रही है, कितने घंटे, वन आवर ट्वेंटी मिनट। हमें नहीं पता है भाई कितनी देर, कितना कहां पे रुक रही है नहीं पता है, हमें नहीं पता करने की जरूरत है। यहां पे हमसे पूछा गया है कि it's reaches at B, यही जो ट्रेन है चलते चलते इस पॉइंट पे बी पे यही ट्रेन कब पहुंचेगी, यहां पे पहुंचेगी तो कितना पहले चीज कितने पी एम पे, यानी उस टाइम कितना टाइम हो रहा होगा। क्योंकि देखो आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं, बस बेसिक क्वेश्चन है, कैसे ध्यान से देखो। Let suppose, देखो मैं बता रहा हूं, हम एज्यूम ये करेंगे, ऐसे क्वेश्चन में हम हमेशा एज्यूम करते हैं भाई, एज्यूम कर रहे हैं कि अगर ट्रेन बीच में मान लो कहीं पे भी बीच में एक घंटा बीस मिनट स्टॉप कर रही है, नहीं करती, ठीक है, हमने क्या कहा कि भाई अगर वो ट्रेन जो चल रही है वो सीधा ऐसे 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 चलती जाए, रुके ना बीच में, तो कितना टाइम में वो बी पे पहुंच जाएगी। तो देखो डिस्टेंस, सॉरी कितना टाइम पे, तो टाइम क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। अगर वो रुकती नहीं तो टोटल डिस्टेंस कितना कवर अप करना पड़ता, डिस्टेंस तो वही है, स्पीड, स्पीड किस स्पीड से चल रही है, five point fifty five point five, इसमें हटाऊं तो ऊपर चला जाएगा टेन, पांच से ग्यारह से काटूंगा, एक सौ ग्यारह से काट लेता हूं, एक सौ ग्यारह से काटूं, एक सौ ग्यारह इंटू फाइव कितना होगा, फाइव फाइव फाइव, एक सौ ग्यारह इंटू नाइन कितना होगा, नाइन नाइन नाइन। तो मैंने एक सौ ग्यारह से काट लिया तो पांच और ये कितना हो गया नाइन, और पांच से दो, यानी टाइम कितना लगा होगा अठारह आवर। देखो अब ये क्या कहा जा रहा है, देखो मैंने क्या निकाला कि अगर वो विदाउट कोई भी रुकती नहीं, यानी विदाउट स्टॉपेज, यानी कोई भी कहीं पे भी वो एक घंटा बीस मिनट नहीं रुकती तो अठारह घंटे में पहुंच जाती। देखो कितना अच्छा, एकदम रियल लाइफ से सिचुएशन से करना। देखो आप कार चला रहे हो, आप कार चला रहे हो, अगर बीच में कहीं नहीं रुकते हो, मान लो मेरे को क्या करना है, फॉर एग्जांपल मैं अपने जगह से मेरे को पटना जाना है, ठीक है, तो मेरे को लग रहा है कितना, अठारह घंटे, लेकिन अगर मैं बीच में एक घंटा बीस मिनट रुक रहा हूं तो टोटल टाइम कितना लगेगा, अठारह घंटे तो लगता, और जो एक घंटा बीस मिनट रुके हैं वो भी तो लगता, वन आवर बीस मिनट, यानी टाइम कितना लगता, उन्नीस आवर बीस मिनट। अगर वो रुकता, अगर वो रुक रहा है तो टोटल टाइम कितना लगेगा, उन्नीस आवर बीस मिनट। क्यों? क्योंकि अगर नहीं रुक रहा है तो अठारह मिनट लग रहा है, अगर रुकेगा भाई एक घंटा बीस मिनट बीच में कहीं रुक गए खाने पीने के लिए तो एक घंटा बीस मिनट तो और एक्स्ट्रा लगेंगे ना पहुंचने में वहां पे, जहां पे भी मेरे को पटना बाय the way पहुंचना है तो, ठीक है। तो ये रहा सिचुएशन। अब बात आती है कि भाई टोटल टाइम यहां से यहां पहुंचने में उस ट्रेन को कितना टाइम लगा, उन्नीस आवर बीस मिनट। तो उन्नीस और बीस मिनट पे ये बी पे पहुंच रहा है, तो उस वहां उस टाइम वहां जब पहुंचेगा वो टाइम क्या रिप्रेजेंट कर रहा होगा। तो देखो छह ए एम पे खुल रहा है, मान लो छह ए एम से छह पी एम कितना घंटा होता है, बारह घंटे। अब छह पी एम से, ठीक है, छह ए एम सुबह से छह बजे शाम तक बारह घंटे हुए, छह बजे शाम से रात के बारह बजे ट्वेल्व ए एम पे कितना घंटा, छह घंटा और हो गया, यानी बारह छह अठारह घंटा। यहां से यहां तक मूवमेंट कितना हो गया, अठारह घंटा। लेकिन यहां ये बारह बारह ए एम रात के बारह बज गए, लेकिन फिर भी वो रुका नहीं ना, चल रहा है, क्योंकि अठारह उन्नीस घंटा, यानी बारह ए एम के बाद एक एक घंटा और बचेगा, यानी एक ए एम पे पहुंच जाएगा, तो कितना ट्रेवल होगा, उन्नीस घंटा। लेकिन उन्नीस घंटा एक पी एम पे, एक एक ए एम पे रहेगा तो उन्नीस घंटा, लेकिन बीस मिनट और है, यानी उस टाइम क्या बज रहा होगा, एक बज के बीस मिनट सुबह के हो रहे होंगे ए एम। कौन सा आंसर है भाई, Option number A is the right answer. तो ये क्वेश्चन करने का सबसे बेस्ट तरीका है, मैंने आपको समझा दिया। अब ये क्वेश्चन आप कभी भी गलत नहीं कर सकते, और इसको मैं बेसिक ही क्वेश्चन बोलूंगा क्योंकि इसमें कुछ ऐसा नहीं है, ठीक है। भले ही ये पेपर एसएससी एग्जाम्स का पूछा गया है, ठीक है, और कोई भी क्वेश्चन मैंने अपने से नहीं लिया हूं, ये माइंडसेट से आप निकाल दो, सारे के सारे क्वेश्चन आपके क्या है, एसएससी एग्जाम्स में आए हुए हैं, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर चौवन पे आते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर चौवन क्या दिया गया है, a man walking at speed of ten kilometre per hour, after every kilometre he take a rest for five minute, how much time will take to cover a distance of five kilometre. देखो यार सेम अभी जो मैं पढ़ा था ना उसी पैटर्न पे है, थोड़ा सा लैंग्वेज उसने क्या कर दिया, चेंज कर दिया। अब थोड़ा सा लैंग्वेज चेंज करता है, स्टूडेंट्स को लगता है कि भाई ये नया क्वेश्चन आ गया। क्वेश्चन नया नहीं है, कॉन्सेप्चुअल लर्निंग पे फोकस करो, हमेशा क्वेश्चन बनेगा। इवन दो हज़ार अठारह मेंस के मैं सारे पेपर कराने वाला हूं, अभी तक क्या हुआ है, दो हज़ार अठारह तक ही पेपर हुआ है ना। दो हज़ार अठारह मेंस जो सभी को कैलकुलेटिव लगा था, मेरे अकॉर्डिंग अगर दो सौ क्वेश्चन है, दो सौ क्वेश्चन में से अगर मैं बात करूं तो एक सौ नब्बे क्वेश्चन वही है, सेम जो प्रीवियस पैटर्न है। टेन क्वेश्चन में हो सकता है थोड़ा बहुत लेंदी कैलकुलेशन पड़ जाए, लेकिन कैलकुलेशन लेंदी नहीं होता। उसको भी अगर आपने अंडरस्टैंडिंग है, आपने प्रैक्टिस किया है, अगर one to hundred, one to thirty तक टेबल पता है, वन टू फिफ्टी तक या वन टू हंड्रेड तक स्क्वायर पता है, वन टू थर्टी तक क्यूब रूट पता है, और कुछ नॉलेज है वन टू टेन तक स्क्वायर का, वन टू टेन तक क्यूब रूट का, तो आप कैलकुलेशन में कभी भी प्रॉब्लम में नहीं पड़ने वाले हो, ठीक है। चलिए अब देखिए ध्यान से हम आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर चौवन क्या दिया गया, a man is walking at a speed of ten kilometre per hour. लो मान लो ये पर्सन है, ये पर्सन दौड़ रहा है, ठीक है, इसकी स्पीड कितनी दी गई है, ten kilometre per hour. After every kilometre, यानी हर एक प्रत्येक एक किलोमीटर के बाद वो कितना रेस्ट ले रहा है, पांच मिनट का रेस्ट ले रहा है, ठीक है। आगे बढ़ा जा रहा है, how much time he take to cover a distance of five kilometre. मान लो ये मैन यहां से दौड़ रहा था और यहां तक का डिस्टेंस कितना है, फाइव किलोमीटर, क्योंकि उसको डिस्टेंस कितना कवर अप करना है, फाइव किलोमीटर। वो हर एक एक किलोमीटर के बाद, देखो मैं प्रैक्टिकल एग्जाम में आपको ये दिखाने की जरूरत नहीं है डायग्राम, वो हर एक किलोमीटर पे क्या कर रहा है, वो रेस्ट ले रहा है। यानी यहां से यहां एक किलोमीटर हुआ, यहां से यहां एक किलोमीटर, यहां से यहां एक किलोमीटर, यहां से यहां एक किलोमीटर और यहां से यहां। मैंने इसको क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया, यानी यहां से पहुंचा और यहां पे मान लो एक किलोमीटर हो गया, फिर नेक्स्ट यहां ये वाला एक किलोमीटर है, यहां वाला एक किलोमीटर, यहां एक किलो, एक किलोमीटर, एक किलोमीटर, तो पांच बार में क्या हो गया, ये पहुंच गया। लेकिन देखो रेस्ट कितना लेगा, हर एक एक किलोमीटर में कितना रेस्ट ले रहा है, पांच मिनट का। दूसरे वाले किलो नेक्स्ट एक किलोमीटर में कितना लेगा, पांच मिनट का। नेक्स्ट एक किलोमीटर में कितना लेगा, पांच। नेक्स्ट एक किलोमीटर में कितना लगा, पांच। लेकिन जब ये वाला यहां से यहां, तो यहां तो पहुंच गया ना, यहां तो रेस्ट नहीं किया ना भाई, उसने रुका तो नहीं ना, वो तो डेस्टिनेशन पे पहुंच गया। यानी उसने कितना बार, चार बार उसने रेस्ट लिया, यही चीज कहा गया है। अब देखो ध्यान से, अब आगे बढ़ते हैं, ये प्रैक्टिकल मैं बता रहा हूं, इसके बाद मैं डायरेक्टली कैसे करूंगा वो बताऊंगा। देखिए अब यहां पे बात आ रही है कि टोटल टाइम कितना लगेगा। तो अगर देखो, अगर वो स्टॉपेज नहीं लेता, अगर वो विदाउट स्टॉपेज, इससे पहले भी हमने यही क्वेश्चन किया था ना, इससे पहले भी सेम क्वेश्चन इसी टाइप के किए थे कि भाई हम बोल रहे हैं कि अगर वो रुकता नहीं तो कितना टाइम लगेगा। अगर रुकता नहीं तो टाइम क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस है फाइव, स्पीड कितना है दस, यानी कितना होगा one by two hour. Half hour का मतलब क्या होता है थर्टी मिनट। अगर वो रुकता नहीं तो तीस मिनट लगता भाई उसको, लेकिन रुका है ना। हर एक एक किलोमीटर में पांच, अरे हर एक एक किलोमीटर जाने पे पांच मिनट रुक रहा है, तो वो रुका कितना है पांच, पांच दस, पांच पंद्रह, पांच बीस, जोड़ दो, उसने बीस मिनट और रुका है, तो टोटल टाइम कितना लगेगा भाई बीस मिनट तो और काउंट करोगे, यानी तीस प्लस बीस यानी कितना हो गया पचास मिनट। पचास मिनट कौन सा आंसर है, B is the right answer. तो हर बार आप ये डायग्राम तो नहीं बनाओगे ना। अब देखो ध्यान से देखो जो मैं बताने जा रहा हूं डायरेक्टली इसको, अब ऐसा कोई ट्रिक्स नहीं बता रहा हूं भाई, इसी को शॉर्ट फॉर्म में कैसे लिख सकते हो। देखो ध्यान से, मैं बोलूंगा ऐसे क्वेश्चन अगर आपके सामने आ गया स्क्रीन पे, आप क्या बोलो भाई अगर वो रुकता नहीं तो टाइम कितना लगेगा। टाइम होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस कितना है भाई पांच किलोमीटर, और जाना कितना है, किस स्पीड से जाना है इतना, यानी वन बाई टू यानी तीस क्या लगा minute, one by two hour, one by two hour का मतलब हाफ आवर, आधा घंटे का मतलब क्या होता है तीस मिनट, मैंने डायरेक्टली लिखा, ठीक है। अब आते हैं, अगर वो रुक रहा है हर एक एक किलोमीटर पे क्या कर रहा है, रुक रहा है ना, हर एक एक किलोमीटर पे कितना रुक रहा है पांच मिनट, तो ऐसे ऐसे पांच इंटू चार किलोमीटर, क्योंकि देखो पांच हर एक एक किलोमीटर, हर एक एक किलोमीटर पे कितना रुक रहा है पांच मिनट रुक रहा है, तो हर एक पहला एक किलोमीटर, दूसरा, तीसरा, चौथा, चार किलोमीटर तक रुकेगा तो कितना पांच पांच मिनट, तो पांच इंटू चार, चार बार रुकेगा ना, पांचवा बार तो वो खुद ही पहुंच जाएगा, तो फाइव इंटू फोर कितना हो गया ट्वेंटी मिनट, क्योंकि पांच मिनट रुक रहा है, ऐसे चार किलोमीटर तक रुकेगा, एक एक किलोमीटर चार बार, और पांचवी बार तो वो अपने जहां पे पहुंचना है भाई पहुंच गया, तो रुकना कहलाएगा नहीं ना, तो ट्वेंटी मिनट टोटल तीस प्लस बीस यानी क्या हो गया पचास मिनट लगेगा, क्योंकि अगर वो रुक नहीं रहा था तो तीस मिनट लग रहा था, रुकने के बाद बीस मिनट और लगेगा यानी पचास मिनट लगेगा। सिंपल है। डायग्राम हर बार थोड़े ना आपको बनानी है, ये तो मैंने आपको समझाने के लिए किया था कि हाँ प्रैक्टिकल ये देखो, ठीक है, और आपको एग्जाम में करना ये है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव। देखो फिफ्टी फाइव भी क्वेश्चन आसान है, कहा जा रहा है A is twice fast as B, यानी ए और बी के स्पीड का ratio twice fast as B. अगर बी वन यूनिट है तो ए कितना यूनिट है, दो यूनिट, स्पीड का रेशियो ये है। आगे बढ़ते हैं, B is thrice as fast as C। B और सी में रिलेशन क्या है कि बी जो है सी से तीन गुना है, यानी बी सी अगर वन यूनिट है तो बी क्या है तीन गुना, स्पीड का ही रेशियो है। आगे बढ़ते हैं, the journey of the journey covered by B in covered by C in one one सही वन अपॉन टू our, यानी one upon one by two. आगे बढ़ते हैं, will covered by ए, तो ए कितना घंटा लगा, यानी सी जो जर्नी कवर कर रहा है, सी का जो तय की गई दूरी कितने घंटे लगा रही है, वन सही वन अपॉइंट टू, वन सही वन अपॉइंट टू का मतलब क्या हो गया थ्री अपॉइंट टू, यानी कि दो plus one three by two, ठीक है। तो ए को कितना टाइम लगेगा डिस्टेंस को कवर अप करने में। अब देखो यहां पे मैं बताने जा रहा हूं, ये एक्चुअल में क्या है, ये speed time speed and distance का नहीं क्वेश्चन है, रेशियो मिक्स किया गया है। कंबाइंड रेशियो कैसे निकालते हैं, देखो कंबाइंड रेशियो कैसे निकालते हैं। देखो यहां पे भी बी है, यहां पे भी बी है, लेकिन यहां पे बी वन यूनिट है, यहां पे बी तीन यूनिट है। तो सेम बनाने के लिए क्या करें, तीन से मल्टीप्लाई इधर और इधर वन से मल्टीप्लाई। तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो इधर मल्टीप्लाई होते हैं, स्पीड का ratio A is to B is to C का रेशियो क्या हो जाएगा, A is to B is to C, तीन दूनी छः, तीन इकाई तीन, और सी वन इंटू वन यानी वन। स्पीड का रेशियो इतना आ गया। देखो डिस्टेंस तो सेम कवर अप करना है, अगर डिस्टेंस कांस्टेंट हो, अगर डिस्टेंस कांस्टेंट हो तो speed inversely proportional to time, बता चुका हूं ना, स्पीड क्या है, टाइम का उल्टा। तो टाइम का उल्टा देखो कभी भी ऐसे मत लिख देना। मैंने अभी तक देखो बताया था कि अगर स्पीड का ratio two is to three है, अगर डिस्टेंस क्या है कांस्टेंट, तो टाइम का रेशियो मैं डायरेक्टली लिख देता था थ्री is to to, या अगर दो दो रेशियो में है तब तो डायरेक्टली लिख दोगे, लेकिन ऐसे मत लिख देना। स्पीड का रेशियो अगर six is to three is to two है तो टाइम का रेशियो टाइम का रेशियो इस तरह से मत लिख देना one is to three is to six, उल्टा मत लिख देना डायरेक्टली। क्योंकि देखो यहां पे जब हम उल्टा करते हैं ना, इसका उल्टा कर लो one by two is to one by three, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो थ्री is to to हो जाता है। तो दो डी दो रेशियो है तब तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन तीन तीन वेरिएबल के रेशियो में है तो डायरेक्टली मत लिखना। अब इसका उल्टा करेंगे one by six is to one by three is to one by one. अब फ्रैक्शन को हटाने के लिए हम क्या करते हैं, एल सी एम, एल सी एम तीन और छह का एल सी एम कितना हो गया छह, छह से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो टाइम का रेशियो कितना आ गया one is to two is to six, one is to two is to six, time का रेशियो आ गया किसके, ए बी एंड सी के। अब क्वेश्चन ये कहा जा रहा है कि सी को कितना टाइम लग रहा है, सी को टाइम लग रहा है थ्री बाई टू our, तो सी कितना है छह यूनिट, छह यूनिट की वैल्यू थ्री बाई टू our लग रहा है। क्यों? क्योंकि टाइम को टाइम से हम कंपेयर कर सकते हैं ना, इसीलिए टाइम निकालना जरूरी था। तो एक यूनिट की वैल्यू क्या हो जाएगी three by two into six, यानी थ्री बाई ट्वेल्व, यानी कि वन बाई फोर आवर। और ए हमसे पूछा गया ए का कितना टाइम लगा, तो ए कितना है एक यूनिट, एक यूनिट का मतलब क्या है वन बाई फोर, यहीं से निकाले हमने one by four hour. One by four hour का मतलब क्या होता है, आवर को किसमें करना पड़ेगा, क्योंकि हमारे आंसर में क्या है मिनट है ना, तो मिनट में करने के लिए साठ से मल्टीप्लाई, यानी पंद्रह मिनट लगेगा। पंद्रह मिनट कौन सा आंसर है भाई, option number A is the right answer. Conceptual learning है तो टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस बहुत मजा आने वाला है। इतना ज्यादा आपके वेरिएशन आपके एग्जाम में इतना ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं पूछा जाता जितना जैसे बहुत सारे एग्जाम में मैं बात करूं, जेट के पेपर हो, कैट का पेपर हो, आई I F T का पेपर हो, ठीक है, कॉमन एडमिशन टेस्ट, कैट का, I am Indian Institute of Management college में यानी M B A point of view से है, I I F T Indian Institute of Foreigner Trade जैसे और जेट का पेपर, ये सारे एग्जाम में थोड़े से variation time speed and distance में आते हैं काफ़ी हाई लेवल के। लेकिन आपके S S C C G L exam में अभी तक मैंने नहीं देखा है कि इतना ज़्यादा बहुत ज़्यादा कुछ ड्रास्टिक वेरिएबल कुछ क्वेश्चन आपसे पूछ दिया गया, ठीक है। नॉर्मली क्वेश्चन पूछा गया। इवन अभी तक जितने भी सी जी एल के पेपर हुए हैं टिल दो हज़ार अठारह तक, तो ये माइंडसेट मत बना के रखो कि इससे पेपर डिफिकल्ट आता है। हाँ, वेरिएशन बहुत ज्यादा पॉसिबल है टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस है, लेकिन आपका एग्जाम एस एस सी सी जी एल है, सी पी ओ है, सी एच एस एल, एम टी एस है, तो उतनी ज्यादा वेरिएशन नहीं दी जाती। इवन if C D S के पेपर की भी मैं बात करूं तो उसमें भी ज्यादा बहुत ज्यादा वेरिएशन नहीं दिया जा सकता है, उसका भी सेम ही लेवल है। कुछ टॉपिक थोड़ा डिफरेंट है सी डी एस में और जो कुछ टॉपिक है सी जी एल में डिफरेंट है, ठीक है। चलिए आते हैं फिफ्टी सिक्स पे। A truck travel at ninety kilometer per hour for first इतना hour, after that it travel seventy kilometer per hour, find the time taken by the truck to travel तीन सौ दस किलोमीटर। देखो क्वेश्चन सिंपल है, आसानी से किया जा सकता है। कहा जा रहा है कि कोई एक ट्रक है नब्बे किलोमीटर पर आवर की चाल से पहले इतना घंटे तक चलता है, इसके बाद वो अपनी चाल सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा कर देता है, तो बताएं कि तीन सौ दस किलोमीटर की डिस्टेंस तय करने में कुल कितना टाइम लगेगा। देखो एकदम वन लाइन फिगर बनाते हैं, वन लाइन फिगर बनाएंगे और हमारा काम आसानी से हो जाएगा। बस देखिएगा जो मैं बताने जा रहा हूं, ठीक है। देखिए मान लो ये ट्रक है, मैंने यहां से ट्रक से चलना शुरू कर दिया, ठीक है, ट्रक चल रही है, ठीक है। पहला चीज किस स्पीड से चल रही है, नब्बे किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। कितना घंटे तक चल रही है, टाइम लग रहा है थ्री बाई टू, क्योंकि वन सही वन अपॉइंट टू का मतलब था क्या, थ्री बाई टू our. तो मैं डिस्टेंस निकाल दूं कि ये ट्रक कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया, ट्रक कितना डिस्टेंस क्या होता है, स्पीड इनटू टाइम, स्पीड कितना है नाइंटी, टाइम कितना है थ्री बाई टू, यानी कितना हो गया पैंतालीस, पैंतालीस इंटू थ्री, पांच तिया पंद्रह, चार तिया बारह, एक तेरह, वन थर्टी फाइव। यानी ये जो ट्रक चल रही थी, मान लेते हैं ये ट्रक कहां पहुंच गई, यहां पे। उसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, उसने यहां से यहां तक एक सौ पैंतीस किलोमीटर की डिस्टेंस ट्रेवल की, जिसको कितना टाइम लग रहा है थ्री बाई टू our का। उस ट्रक, अब उस ट्रक ने क्या किया भाई, यहां ट्रक पहुंच गया, अब उसने ट्रक ने अपनी स्पीड स्लो कर ली, अब किस स्पीड से चल रहा है, सत्तर किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा है। और उसको ट्रेवल टोटल डिस्टेंस कितना करना था, टोटल डिस्टेंस इनिशियल से यहां तक टोटल डिस्टेंस कितना ट्रेवल करना था, मान लो ये एंड पॉइंट है, तो टोटल डिस्टेंस ट्रेवल करना था तीन सौ दस किलोमीटर का, जिसमें से एक सौ पैंतीस तो कर चुका है, तीन सौ दस माइनस एक सौ पैंतीस यानी कितना हो गया पांच, ये बच्चा दस, सेवेंटी फाइव, वन सेवेंटी फाइव। यानी अभी ये ट्रक को यहां पहुंचने में उसको तीन सौ दस किलोमीटर की डिस्टेंस ट्रेवल करने में कितना कितना सॉरी ये डिस्टेंस कितना रहा, एक सौ पचहत्तर किलोमीटर।
और कहा गया किस स्पीड से चल रहा है, इस स्पीड से। तो टाइम क्या होता है, टाइम होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस कितना है एक सौ पचहत्तर किलोमीटर, किस स्पीड से चल रहा है सत्तर। अब मैं सात से काटूं, सात से आसानी से क्या काटा जा सकता है, सात दाम या सत्तर, सात से सात दूनी चौदह, सात पांच पैंतीस, यानी कि पच्चीस बाई टू, पांच से मैं काटूं तो पांच और दो यानी five by two, five by two hour. अब बताओ पूछा गया था कि ये पूरा का पूरा डिस्टेंस ट्रेवल करने में कितना टाइम लगा, टोटल टाइम। लो जी टोटल टाइम निकाल लेते हैं। देखो टोटल टाइम यहां से यहां तक में टाइम कितना लगा, थ्री बाई टू, प्लस यहां से यहां तक में कितना टाइम लगा, फाइव बाई टू। तो टोटल टाइम हो गया, यानी दो एल सी एम पांच और तीन आठ, यानी कितना लगा फोर आवर टोटल टाइम लगा। बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन को डबल स्टार मार्क कर लो। और ये भी एक क्वेश्चन था जिसको मैं अच्छा मानता हूं, ये वाला क्वेश्चन, इसको भी question number fifty four double star mark कर लेना। डबल स्टार मार्क करने का मतलब क्या है कि जब भी आप टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस से क्वेश्चन करोगे तो इस टाइप्स के क्वेश्चन को अगेन एक बार प्रैक्टिस करके जरूर करना है, ठीक है। चलिए हमने फिफ्टी सिक्स तक कर लिया, फिफ्टी सेवन पे आते हैं। फिफ्टी सेवन पे क्वेश्चन क्या कहा जा रहा है, ध्यान से देखते हैं। A car travel at a speed of sixty kilometre per hour and covers a particular distance in one hour, ठीक है। How long will take the another car to cover a same distance forty kilometre per hour. देखो यार ऐसे क्वेश्चन को ना सिंपल दो तरीके से किया जा सकता है, लेकिन मैं बोलूंगा सिंपल मेथड। चलो दोनों मेथड ही बता देता हूं, ratio method and simple method. देखो कोई एक कार है, ठीक है, कोई एक कार है जिसकी स्पीड कितनी है साठ किलोमीटर पर आवर। वो कितना डिस्टेंस, सर्टेन डिस्टेंस, डिस्टेंस नहीं पता है कितने आवर में कवर अप कर रहा है, वन आवर में, वन आवर में। तो मैं डिस्टेंस पता कर लूं, डिस्टेंस क्या होता है, speed into time. Distance sixty into one यानी क्या सिक्सटी किलोमीटर। डिस्टेंस पता चल गया कि उसने ये जो ट्रक, ये जो कार है उसने कितना किया, साठ किलोमीटर ट्रेवल किया। अब आगे पे यहां पे आते हैं, how long it take another car to cover a same distance. और कहा जा रहा है कि यही कार जो है किसी अनदर कार को, मान लो ये अनदर कार को कवर क्या कर रहा है, अनदर कार को को कवर कर रहा है कितना, सेम डिस्टेंस। डिस्टेंस क्या है साठ किलोमीटर पर आवर, और किस स्पीड से अब कर रहा है, पहले साठ से चल रहा था, अब चालीस किलोमीटर की पर आवर की स्पीड से चल रहा है। तो हमसे पूछा गया है कि कितना टाइम लगेगा कवर अप करने में इस कार को। तो टाइम क्या होता है भाई, टाइम क्योंकि डिस्टेंस पता चल गया था सिक्सटी अपॉन टाइम कितना लग रहा है, सॉरी डिस्टेंस किलोमीटर में होता है ना, यहाँ पे सिक्सटी किलोमीटर है, सिक्सटी अपॉन फोर्टी, तो टाइम लगेगा, दो से काटूंगा तो तीन और दो, three by two hour. Three by two hour कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी। लेकिन एक तो रहा ये बेसिक अप्रोच, हो सकता है आप बेसिक अप्रोच से ना जाओ, हम अपने रेशियो मेथड पे आ जाते हैं। देखिए रेशियो मेथड से कैसे इस क्वेश्चन को बनाएंगे।
अब आते हैं, देखिए ध्यान से, पहले स्पीड है कार की सिक्सटी, बाद में कितनी है फोर्टी। स्पीड का रेशियो निकल जाएगा, स्पीड का ratio sixty is to forty, बीस से काटूंगा तो बीस, चलो तिया साठ, बीस दूनी चालीस, थ्री is to to आ गया। क्योंकि देखो सेम डिस्टेंस कवर अप करना है, डिस्टेंस क्या है भाई कांस्टेंट, अगर डिस्टेंस कांस्टेंट है तो स्पीड और टाइम एक दूसरे के क्या होते हैं अपोजिट, तो टाइम का रेशियो क्या हो जाएगा, टाइम का ratio two is to three हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं, इनिशियल में उसको कितना आवर लग रहा था, वन आवर, यानी दो यूनिट की वैल्यू किसके बराबर है, दो यूनिट की वैल्यू वन आवर के बराबर है, तो एक यूनिट की value one by two hour, एक यूनिट की value one by two hour. हमसे पूछा गया तीन यूनिट की वैल्यू, तो तीन यूनिट की वैल्यू क्या हो जाएगा थ्री बाई टू our. कौन सा आंसर है, C is the right answer. तो ये था रेशियो मेथड, रेशियो मेथड से भी क्वेश्चन को किया जा सकता है, ठीक है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठावन पे आते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर अट्ठावन क्या दिया गया, a train fifty metre long passes a platform of length hundred metre in ten second. आप क्या कहा जा रहा है, the speed of train in metre per second. देखो अब मैं डायग्राम नहीं बनाऊंगा यार, डायग्राम हर टाइम बनाने की नीड नहीं है। देखो डिस्टेंस is equal to क्या होता है, स्पीड इनटू टाइम। डिस्टेंस में क्या होगा, ट्रेन है और एक प्लेटफॉर्म को कवर अप कर रही है, तो ट्रेन की लेंथ विथ प्लस क्या, प्लेटफॉर्म की लेंथ। ट्रेन की लेंथ कितनी है भाई पचास, प्लेटफॉर्म की लेंथ कितनी है हंड्रेड मीटर, ऐड कर दिया। स्पीड, स्पीड कितना है, स्पीड तो निकालना है, स्पीड को मान लेता हूं एक्स, और टाइम, टाइम कितना देगा दस सेकेंड। तो भाई डेढ़ सौ is equal to x into ten, cancel, यानी एक्स की वैल्यू कितनी होगी फिफ्टीन, यानी फिफ्टीन मीटर पर सेकेंड क्या है स्पीड है। कौन सा answer, option number C is the right answer. तो सिंपल क्वेश्चन था, आसानी से किया जा सकता है, इसमें कुछ ऐसा नहीं है जिससे आपको प्रॉब्लम क्रिएट हो, ठीक है। I hope आपको समझ में आ जाएगा। थोड़ी सी रुकिएगा। <coughs> हाँ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर उनसठ पे आते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर उनसठ क्या दिया गया है, a train तीन सौ metre long is running with a speed of forty fifty four kilometre per hour, in what time will take a cross a in what time will it cross a telephone pole. देखो यार टेलीफोन कोई एक ट्रेन है जिसकी लेंथ दी गई है कितना तीन सौ मीटर, ये किसी भी एक टेलीफोन पोल, मान लेते हैं टेलीफोन पोल है, इसको क्रॉस कर रही है, कित स्पीड कितनी है चौवन किलोमीटर पर आवर। तो हमसे पूछा गया कितना टाइम लगेगा, टाइम क्या होगा, तो वही फॉर्मूला अप्लाई कर लो, distance is equal to distance is equal to speed into time. Distance में ट्रेन की लेंथ प्लस पोल की लेंथ हमें क्या लेनी पड़ेगी, निग्जिबल, आदमी हो पोल हो उसकी लेंथ क्या लेनी पड़ती है निग्जिबल, जीरो लिखो या ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता। स्पीड चौवन, क्योंकि देखो बाकी सेकंड में है तो ये स्पीड भी क्या होना चाहिए मीटर पर सेकंड में, मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करते हैं फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई इंटू टाइम, टाइम ही तो निकालना है, अट्ठारह तिया चौवन ये हो गया, तीन से काटूंगा तो हंड्रेड, पाँच से काटूंगा तो बीस, यानी टाइम कितना लग गया, बीस सेकेंड में वो क्या करेगा, इस पोल को क्रॉस कर लेगा। Option number A is the right answer of this question. Question आसान था, कोई डिफिकल्टी नहीं थी। अगर आपने अंडरस्टैंडिंग करते हुए क्वेश्चन को बनाया तो बहुत ही ये आसान क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं हम। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी पे आते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी क्या दिया गया है, ध्यान से देखिएगा। A train travel a speed of fifty five kilometre per hour, ठीक है। ए ट्रेन ट्रेवल, देखो a train travelling at a speed of fifty five kilometre per hour travel from X place to Y in four hour. If it's increase in five kilometre per hour then the time of journey reduce by. अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन अच्छा क्या मैं इसको बोल रहा हूँ कि इसको वन स्टार दे दो। क्या कहा जा रहा है कि कोई एक ट्रेन है ट्रेवलिंग किस स्पीड से कर रही है, fifty five kilometre per hour, दो place from X to Y, मान लो ये प्लेस एक्स है और ये वाला प्लेस वाई है। यहाँ पे कोई एक ट्रेन है जो ट्रेन किस स्पीड से चल रही है, पचपन किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है, ठीक है। और from place X to Y in four hour, यानी यहां से यहां तक पहुंच रही है तो टाइम कितना ले रही है, फोर आवर की ले रही है। अब आगे बढ़ते हैं। Then the, एक मिनट मैं चार्जर थोड़ा सा लगा के आ जाता हूं लैपटॉप की, थोड़ा सा वेट कीजिएगा क्योंकि लाइट डिस्चार्ज हो चुका है, मेरे को वेरीफाई कर लेने दीजिएगा। ठीक है, चलिए अब हम आते हैं, हमारा लास्ट क्वेश्चन कहाँ पे था, हाँ लास्ट क्वेश्चन ये था इस पार्ट का। चलिए देखिए अब हम अपने पॉइंट पे आते हैं। क्या है हमारा पॉइंट कि ये जो ट्रेन है एक्स से वाई जा रही है कितने घंटे में, चार घंटे में। अब कहा जा रहा है if speeds increase by five kilometre then the time reduce by, अगर वो ट्रेन अपनी स्पीड बढ़ा लेती है पाँच किलोमीटर पर आवर तो उसको कितना टाइम कम लगेगा वाई तक पहुंचने में। ये क्वेश्चन नॉर्मल ही क्वेश्चन है, इसमें क्वेश्चन में कुछ है नहीं। देखो आसानी से किया जा सकता है क्या इस क्वेश्चन को, किया जा सकता है। देखो कैसे, अब मैं इसको क्या बोलूं, दो तरीके से बना सकते हैं क्या इसको। एक तो है कि कैसे शुरू करें, हाँ चलो एक तो रेशियो मेथड अप्लाई कर सकते हैं, बेसिक मेथड से भी वही होगा, इससे बेटर हम अप्लाई कर लेते हैं रेशियो मेथड से।
हमें चाहिए क्या, रिड्यूस हुआ टाइम ना, कितना कम टाइम लग गया, यानी टाइम में डिफरेंस पूछा गया कितना का आएगा। चलो लो मैं रेशियो मेथड अप्लाई करता हूं। डिस्टेंस तो फिक्स है ना भाई, एक्स प्लेस से वाई प्लेस तक डिस्टेंस फिक्स है। अगर डिस्टेंस क्या है, कांस्टेंट, ठीक है, डिस्टेंस कांस्टेंट है तो स्पीड का और टाइम में क्या होता है, उल्टा रिलेशन होता है, टाइम में उल्टा रिलेशन होता है। अब देखो यहां पे समझने वाली बात है, पहले देखो पहले स्पीड कितनी थी, स्पीड इनिशियल एंड फाइनल, पहले स्पीड थी पचपन, उसके बाद पांच किलोमीटर उसने क्या बढ़ा लिया, स्पीड बढ़ा लिया, यानी फाइनल क्या था साठ। रेशियो कितना आ गया स्पीड का, ग्यारह से मैं काटूं तो ग्यारह पाँच पचपन, बारह पाँच साठ, यानी पांच से मैंने डिवाइड कर लिया। अगर स्पीड का ratio eleven is to twelve है तो बताओ टाइम का रेशियो इसका उल्टा ट्वेल्व is to eleven. मैंने इसीलिए रेशियो मेथड किया ताकि इस क्वेश्चन को सिंपल वे से किया जा सके। अब आते हैं देखिए अपने पॉइंट पे, इनिशियल टाइम उसको कितना लग रहा था, चार आवर, यानी बारह यूनिट की वैल्यू पता है क्योंकि इनिशियल बारह यूनिट है, तो बारह यूनिट की वैल्यू कितना लग रहा है, फोर आवर के बराबर। हम हमेशा याद रखो टाइम को टाइम से कंपेयर करेंगे, स्पीड को स्पीड से कंपेयर करेंगे। ऐसा नहीं कि टाइम के सिचुएशन यूनिट में है और उसको मैंने स्पीड के रियल से कंपेयर कर दिया, गलत हो जाएगा। तो बारह यूनिट की वैल्यू चार आवर है तो एक यूनिट की value four by twelve hour, यानी वन बाई थ्री our, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, हमें पूछा गया था रिड्यूस टाइम, यानी दोनों के बीच का टाइम गैप, दोनों के बीच का टाइम गैप कितना का है, वन यूनिट का अंतर है ना, तो वन यूनिट की वैल्यू निकालनी थी तो वन बाई थ्री our लगेगा, यानी वन बाई थ्री our का अंतर डिफरेंस पड़ेगा। अब यहाँ पे मिनट में है क्वेश्चन, तो one by three into hour को मिनट में चेंज करने के लिए साठ से मल्टीप्लाई, यानी क्या हो गया बीस मिनट। बीस मिनट कौन सा आंसर हो जाएगा, option number C is the right answer हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन मैं बोलूंगा, इस क्वेश्चन को आप डबल स्टार मार्क कर लो क्योंकि थोड़ी सी सोचने वाली टर्म्स थी। बाकी अगर आपने रेशियो मेथड इस क्वेश्चन में लगाया है तो आसानी से क्वेश्चन को किया जा सकता है। और सारी की सारी अगर आपको कॉन्सेप्ट सीखना है टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस की, तो सेवेंटी डेज मैथ कोर्स को जो है मेरे यूट्यूब चैनल पे प्लेलिस्ट बनाई गई है, वहां से आप फॉलो कर सकते हो। और प्रैक्टिस करने के लिए आप तिहत्तर सौ प्लस मैथ कोर्स जो मैं अभी पेड कोर्स में चल रहा है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। जिन लोगों को भी पेड कोर्स ज्वाइन करना है वो ज्वाइन कर सकते हैं। मैं आपको एक या दो दिन में वीडियो प्रोवाइड करने वाला हूं कि कैसे ज्वाइन करना है, ठीक है। और जो लोग ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं उनको ऑलरेडी वीडियो मिल रही होगी। वीडियो सेशन पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट्स करके रिप्लाई कर सकते हो कि इस सीरीज से आपको हेल्प मिल रहा है कि नहीं, ठीक है। Thank you, bye bye. और रिप्लाई जरूर कर दिया करो यार, अगर आपको हेल्प मिल रही है ना तो उससे क्या होता है, मेरे को भी मोटिवेशन मिलता है कि हाँ भाई आप लोगों को हेल्प मिल रही है। और डेफिनेटली हेल्प मिलनी चाहिए क्योंकि मैं कोई यहाँ पे ड्रामेटिकल सिचुएशन नहीं दिखाता हूँ कि हाँ भाई ये है ट्रिक्स वो है ट्रिक्स। मैं हमेशा बोलता हूँ ना तो मैं बेसिक मेथड फॉलो करता हूँ, ना ही मैंने कोई मेरे पास कोई ट्रिक्स या जादू है, लेकिन हाँ कॉन्सेप्चुअल पार्ट से मैं सारे क्वेश्चन बना लेता हूं। और यही बोलूंगा कि आप भी कॉन्सेप्चुअल लर्निंग को अप्लाई करो। Basic is must, basic plus concept अगर स्ट्रॉन्ग है तो आप कितना भी क्वेश्चन इधर उधर करें, S S C point of view में सभी एग्जाम की बात कर रहा हूं, S S C C G L pre या मेंस की बात हो, या एस एस सी सी पी ओ के पेपर की बात हो, या आपको मैं बोलूं S S C C H S L, S S C, C H S L हो गया, एम टी एस हो गया, रेलवे, एन टी पी सी, जितने भी वन डे एग्जाम होते हैं, अगर आपके पास ये दो कॉन्सेप्ट हैं, बेसिक प्लस कॉन्सेप्चुअल लर्निंग है, तो आप कोई भी एग्जाम में फाइट कर सकते हो और अच्छे मार्क्स ला सकते हो मैथ के पेपर में। कॉन्सेप्ट और बेसिक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, ठीक है। चलिए thank you, bye bye, मिलते हैं हम नेक्स्ट जो हमारा पार्ट होगा टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस का, पार्ट सेवन पे मिल कवर अप करने वाले हैं। Thank you.